आपके बाल जो रूखे थे, झाड़ू जैसे थे, वो सॉफ्ट हो जाएंगे। जो टूट रहे थे वो टूटने बंद हो जाएंगे। बालों की ग्रोथ होगी और लंबे घने बाल आपको मिलेंगे। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel health beauty treat में। आज की इस वीडियो में बिना किसी ऑयल के बालों को लंबा घना बनाने का जो तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ, ये इतना ज्यादा पावरफुल एंड इफेक्टिव है कि आपके बालों को मोटा, घना, काला, लंबा, Shiny एंड ग्लोसी बना देगा। आपके बाल जो रूखे थे, झाड़ू जैसे थे, वो सॉफ्ट हो जाएंगे। जो टूट रहे थे वो टूटने बंद हो जाएंगे। बालों की ग्रोथ होगी और लंबे घने बाल आपको मिलेंगे इस हेयर टॉनिक को यूज करने से। तो क्या है ये हेयर टॉनिक और कैसे यूज करना है, ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक पूरा देखें और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करें। तो इसके लिए आप एक पैन में एक गिलास पानी लेकर उसमें एक चम्मच चाय की पत्ती का ऐड करेंगे। अगर आपके बाल सफेद हो चुके हैं या सफेद होना शुरू हो गए हैं तो चाय की पत्ती उन्हें रोककर बालों को काला बनाएगी और धीरे धीरे आपके बाल Shiny होते जाएंगे। अब आपने दो से तीन प्याज लेनी है और उन्हें पील ऑफ करके कट कर लेना है। प्याज में एंटीबैक्टीरियल और एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जिनको यूज करने से स्कैल्प का जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ता है, जिसकी वजह से बाल गिरना कम हो जाता है और बालों की ग्रोथ होने लगती है, जो कि हमें चाहिए होता है। तो अब आपने इन कटे हुए प्याज को इसमें डालकर अच्छे से बॉईल कर लेना है। बॉईल आपने धीमी धीमी आंच पर करना है ताकि चाय की पत्ती और प्याज की सारी गुडनेस इस पानी में आ जाए। आप चाहे तो इनके छिलकों को भी इसमें ऐड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें भी वही पावर होती है जो प्याज के अंदर पाई जाती है। तो आपने इसे 10 से 15 मिनट धीमी धीमी आंच पर अच्छे से बॉईल कर लेना है। तो ये अच्छे से बॉईल हो चुका है और चाय पत्ती प्याज की सारी गुडनेस इस पानी में आ चुकी है। अब आपने फ्लेम को कर देना है ऑफ और इसे ठंडा करके स्ट्रेन कर लेना है। तो ये आपका बहुत ही पावरफुल हेयर टॉनिक बनकर तैयार है, जो कि आप बाजार से खरीदते हैं। फर्क बस इतना है, आप इसे लॉन्ग टाइम तक स्टोर नहीं कर सकते, एवरी वीक आपको बनाना पड़ेगा। अब बात करें इसके अप्लाई करने की कि आपने इसको यूज कैसे करना है, तो बहुत ही सिंपल है। इस हेयर टॉनिक को किसी स्प्रे बोतल में ऐड कीजिए और नहाने से डेढ़ दो घंटा पहले स्कैल्प से लेकर लेंथ तक अपने सारे बालों में अप्लाई कर लीजिए। लेकिन अगर आपके पास स्प्रे बोतल नहीं है सो don't worry, आप इसे कॉटन की हेल्प से भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आप इसे अच्छे से अपने सारे बालों में अप्लाई कीजिए, डेढ़ से दो घंटा अपने बालों में रखिए एंड then shampoo से वॉश कर लीजिए। कुछ दिनों तक हफ्ते में तीन बार रेगुलरली यूज करके देखिए, आपका हेयर फॉल रुकेगा, बालों में थिकनेस आएगी, वॉल्यूम आएगा और बाल लंबे घने व Shiny हो जाएंगे। तो दो से तीन बार आप इसे यूज कर सकते हैं फ्रिज में रखकर और नेक्स्ट वीक न्यू बना लीजिए। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा हो, सो जरूर वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और आगे आने वाली न्यू अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.